माँ बाप को भगवान धरती पर लाए थे इसीलिए ताकि भगवान हर जगह मौजूद ना हो पाए तो माँ बाप को कोई प्रॉब्लम बताने से वो सॉल्व हो भी जाता है। प्रैक्टिकली बता रही हूँ, मेरे लाइफ आज तक ऐसे ही चला आ रहा है, पर हर बार ऐसा जजमेंट्स कुछ सामने आ जाता है जहाँ से यही पता चल पा रहा है कि पाश्चात्य सभ्यता, वेस्टर्न कल्चर इतनी ज़बरदस्त तरीके से India को निगलने लगा है कि संपत्ति के आगे माँ बाप दिखता ही नहीं है। प्रॉपर्टी एक बार ट्रांसफ़र हो जाने के बाद तो माँ बाप है, यही चिंता दिमाग से उड़ जाता है। खास करके ऐसा वो लोग सोचने लग जाते कुछ बेटा या फिर बेटी कि संपत्ति ही सब कुछ है, क्योंकि इन सब लोगों का नज़र सिर्फ प्रॉपर्टी पर चला गया है, माता पिता के ऊपर नहीं। ऐसा क्यों होता है? गुरु ग्रंथ साहिब पर गुरु रामदास जी ने लिखा है कि माँ बाप से आर्ग्यूमेंट करना ही एक बड़ा पाप है। क्या इसका पालना होता है? तो कौन इसको आजकल मानते हैं? क्या ये सिर्फ लिखा ही रहेगा या फिर कोई इंसान इसको अपने जीवन में भी लागू करेगा? तो केस का नाम है Anil Kumar Dhiman and another versus state of Haryana and others, criminal writ petition 1357 of 2019। पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट, हाय एवरीवन, मैं हूं Adv Papia और आप देख रहे हो Decode the Law, जहां पर सिंपल लैंग्वेज में कानूनी ज्ञान आप तक पहुंचाया जाता है ताकि आम जनता को जागरूक बनाया जा सके। तो एक लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और जरूर उसको शेयर कीजिएगा। तो हुआ क्या था, माता पिता senior citizen है। Senior citizen act के अंदर senior citizen वो लोग हैं जिनका उम्र 60 या फिर 60 से अधिक है। तो ये केस डील करता है MWPSC Act, यानी कि maintenance and welfare of parents and senior citizens act 2007। माता पिता को संपत्ति से बाहर निकल देने के लिए तमाम घटिया पैंतरे अपनाया जा रहा था। और आखिर में इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगी, अगर संपत्ति को लेकर के किस तरीके से देना है या फिर ट्रांसफ़र करना है, या आप सोच रहे हो किस तरीके से आपको डील करना है, ये आपको मैं बताने की कोशिश करूंगी ताकि आपके बुढ़ापा में आपको थोड़ा सा हिम्मत मिले या फिर अपना ख्याल आप एटलीस्ट खुद रख पाओ। इस पर्टिकुलर केस में बुजुर्ग माता पिता के जहाँ पर सहारा बनना चाहिए था, बेटा और पुत्रवधू मिल करके माता पिता को घर से बाहर निकाल देने की साजिश रच रहे थे। लगातार हैरेसमेंट और इल ट्रीटमेंट किया जा रहा था और ये लंबे टाइम से ये सिलसिला चला हुआ आ रहा था। ऐसे में पिता के पास और कोई ऑप्शन नहीं बचता है, वो सीधे सब डिविजनल मजिस्ट्रेट के पास जा करके एक केस दाखिल कर देते हैं senior citizen act में कि मेरे बच्चों को, कि मेरे बेटा और मेरे पुत्र वधू को घर से निकाला जाए, क्योंकि ये लोग जीना हराम करके रखे हैं और ये लोग उल्टा हमारे घर से हमको ही निकाल देने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसे में सब डिविजनल मजिस्ट्रेट के पास तमाम एविडेंस रखा जाता है। तो ज़रा सोच के देखिए, ये एक पिता के लिए कितनी दुखद है कि वो अपने बच्चों के खिलाफ ही कोर्ट में जाकर के केस फाइल करने के लिए मजबूर हो रहे हैं।
तो केस देख करके सब डिविजनल मैजिस्ट्रेट ये कहते हैं कि जो सारा का सारा तमाम एविडेंस देखा जा रहा है, इससे ये क्लियर हो जाता है कि इन लोगों के ऊपर बहुत ही ज़्यादा टॉर्चर किया जा रहा है। बच्चे जब इस पृथ्वी में आते हैं तो माता पिता खुश होते हैं, पर बच्चे जब इस तरीके से टॉर्चर करते हैं, माता पिता का लाइफ एकदम शैटर्ड हो जाते हैं। वही आनंद का दिन दुख में परिवर्तित हो जाता है कि मेरा लैंग्वेज नहीं है, ऑनरेबल कोर्ट अपने judgement पर ये लाइन लिखे हैं। तो डिसीजन पर sub divisional magistrate immediately order दे देते कि बेटा और डॉटर इन लॉ इमीडिएटली इस घर से निकल जाए, आपका फादर का ही एब्सोल्यूट ओनरशिप है इस घर के ऊपर। बेस्ड ऑन ओनरशिप, मालिकाना अधिकार, फादर के फेवर में ऑर्डर पास किया जाता है। फिर इस मैटर को बेटा लेकर के चले जाते हैं डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट कुरुक्षेत्र के पास। जुलाई 17 2019 का बात है, जहां पर रिव्यू पिटीशन फाइल किया जाता है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट भी जो सब डिविजनल मजिस्ट्रेट है उनका ही judgement को समर्थन कर देते हैं, यानी कि इजेक्टमेंट का ऑर्डर को ही समर्थन किया जाता है। फिर बेटा इस मैटर को लेकर के पहुंच जाते हैं ऑनरेबल High Court के पास। High Court में under article 227 and 226 of the constitution of India, Bharat के संविधान में एक रिट पिटीशन फाइल किया जाता है, रिट ऑफ मैंडमस। बेटा ये जा करके आर्ग्यूमेंट पेश करते हैं कि पिता का सिर्फ और सिर्फ अकेले का अधिकार नहीं है इस घर में, ये घर को कंस्ट्रक्ट करवाने में मेरा भी कंट्रीब्यूशन रहा है, इस घर का जो फर्स्ट फ्लोर है उसको बनवाने में मैंने खुद से अपना पैसा डाल रखा है। ये प्रॉपर्टी जॉइंट हिंदू फैमिली के अंदर आता है, फादर का कोई सेल्फ अक्वायर्ड प्रॉपर्टी ये नहीं है। और ट्राइब्यूनल का ये जो ऑर्डर है कि हम लोगों को घर से बाहर निकाल दिया जाए, इस ऑर्डर को खारिज करने का डिमांड रखता हूँ, क्योंकि ट्राइब्यूनल के पास कोई ये अथॉरिटी पावर ही नहीं है कि under article 23 of the senior citizen act, अभी ध्यान दीजिए, section 23 of the senior citizen act ये कहता है कि जब भी कोई संपत्ति माता-पिता अपने बच्चों को गिफ्ट डीड करके ट्रांसफर कर देते हैं तो, तो उस स्थिति में माता-पिता गिफ्ट डीड को खारिज करने की डिमांड कोर्ट के पास रख सकते हैं। और ऊपर से माता-पिता का अगर भरण पोषण के दायित्व भी नहीं लिया गया है तो भरण पोषण के लिए भी मेंटेनेंस अमाउंट भी वो डिमांड कर सकते हैं। तो ये कहा गया है Section 23 में। और Section 23 में ये भी कहा गया है कि अगर कोई बेटा यहाँ पर माता पिता से संपत्ति हड़प लेने के बाद उनका भरण पोषण के दायित्व से मुकर जाते हैं तो ये मान लिया जाएगा कि फ्रॉड, क्वर्शन, अनड्यू इन्फ्लुएंस करके वो संपत्ति को हड़पे है। उस वक्त वही ट्रांसफ़र एब्सोल्युटली इलीगल हो जाएगा, तो निरस्त कर दिया जाएगा गिफ्ट डीड को। यहीं पर एक और बहुत ही गंदा, एक बहुत ही गंदा हथकंडा अपनाया गया था कि मैं आपको बता देती हूँ, ये भी आगे चल करके हो सकता है। तो देखिए, जब मनी और पावर धीरे-धीरे आने लगता है ना, तब एथिक्स जाने लगता है, ठीक है ना। तो इस केस में ये मेरा एजम्पशन है बाय द वे कि एक डोमेस्टिक वायलेंस का केस भी मम्मी पापा के ऊपर करवाया गया था उनके पुत्र वधू के द्वारा, ताकि एक्स्ट्रा प्रेशर उनके ऊपर अप्लाई किया जाए, वो अपना केस कोर्ट में और ज़्यादा मजबूत कर सके। तो बेटा कोर्ट में जाकर के बोले कि देखिए हम लोग एफआईआर भी दर्ज किए हैं, हमारे ये जो माता पिता है इनका एक पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड रहा है कि ये लोग लगातार मेरे वाइफ के ऊपर टॉर्चर करते हुए आ रहे हैं। तो ज़रा देखिए, कानून को इस तरीके से भी आपके खिलाफ इस्तेमाल किया जा सकता है। तो एफआईआर में तमाम ये सारा का सारा सेक्शन लगाया जाता है आईपीसी के। और ये पर्टिकुलर चीज़ क्यों किया गया मैं आपको बता दूँ। जब ये केस डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास पहुंचा था, तब डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास ये पूरा पावर दिया गया है कानून के थ्रू कि एक एक्शन प्लान वो ला सकते हैं। एक्शन प्लान यानी कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट पुलिस अथॉरिटी का हेल्प भी माता पिता को अवेलेबल करवाएंगे ताकि उनका लाइफ एंड उनका जो संपत्ति है उसको प्रोटेक्ट किया जाए, सेफगार्ड किया जाए। यही हुआ था इस पर्टिकुलर केस में। धारा 22 rule 24 of the senior citizen act में ये बात क्लियरली मेंशन किया गया है। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट अपने ऑर्डर पर ये लिख देते हैं कि अगर ये लोग घर से ना निकले तो पुलिस वालों के भी मदद आप ले सकते हो, और यही हुआ था इस पर्टिकुलर केस में। इससे क्या हुआ, माता पिता का जो केस है वो और ज़्यादा मजबूत हो जाता है और बेटा अपना केस और ज़्यादा मजबूत करने के लिए High Court में जा कर के ये तमाम चीज़ बताए कि ये एफआईआर किया गया है कि संपत्ति में मेरा भी हक है क्योंकि मैंने भी पैसा डाल रखा है। तो ये तमाम चीज़ बताते हैं। High Court यहाँ पर गुरु ग्रंथ साहिब की ये लाइन मेंशन करते हैं और क्लियर कर देते हैं कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ये कंफर्म कर चुके हैं कि आप किस लेवल का टॉर्चर अपने माता-पिता के ऊपर किए हो। सिर्फ यही नहीं, आप ये प्रूव भी नहीं कर पाए हो कि ये प्रॉपर्टी हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली में आता है, बल्कि ये प्रॉपर्टी आपके पिता के सेल्फ अक्वायर्ड प्रॉपर्टी में आता है, स्व अर्जित भूमि में आता है। और पिता अपने जीवन काल में इस पर्टिकुलर संपत्ति को कोई भी गिफ्टेड बना करके आपको ट्रांसफ़र नहीं किए थे। फादर ही एब्सोल्यूट ओनर है सेल डीड के थ्रू। तो कोर्ट में एक सेल डीड पेश किया गया था जहां से ये एब्सोल्युटली क्लियर हो जाता है पिता ही संपत्ति का मालिक है। तो इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए संपत्ति से बाहर निकलने का ये जो ऑर्डर है इसको ही बरकरार रखा जाता है और इमीडिएटली बेटा और पुत्र वधू को निकल देने की ऑर्डर दिया जाता है। और यहीं पर निष्कर्ष मैं आपको बता देती हूँ कि अगर संपत्ति को आगे चल करके गिफ्ट डीड बनाने के बारे में आप सोच रहे हो तो section 23 of the senior citizen act को ज़रूर मेंशन कीजिएगा, ताकि आगे चल करके भरण पोषण के दायित्व से अगर मुकर जाते हैं संपत्ति मिल जाने के बाद, तो आपके पास एक रास्ता खुला हुआ रहे कि संपत्ति को वापस मांग सकते हो कोर्ट के पास जा करके, गिफ्ट डीड को निरस्त घोषणा करवा करके। नेक्स्ट, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास जा करके एक्शन प्लान के लिए भी एप्लीकेशन डाल सकते हो, ताकि अगर वो लोग घर से ना निकले पुलिस ऑफिसर के भी मदद आप ले सकते हो। That is section 22 rule 24 of the senior citizen act. So that's it in this video. मिलती हूँ आपके साथ नेक्स्ट वीडियो पर। अगर इस वीडियो से कुछ वैल्यू मिला है, एक लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और जरूर इसको शेयर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।